प्रॉपर्टी में बेटियों का हक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है ये, और सबको समझना जरूरी है कि क्या मामला हुआ, क्या किया गया, क्या नियम लाया गया, ये सब कुछ समझना बेहद जरूरी है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला था ये। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला में यह कहा कि बेटियों का जो पैतृक संपत्ति है उसमें बराबर का जो है हक मिलेगा, बेटियों को भी बराबर हक दिया जाएगा, बेटों के बराबर हक दिया जाएगा। ये कहना सुप्रीम कोर्ट का है। क्या है ये कानून, चलिए इसको समझने का प्रयास करते हैं और देखते हैं, इसको जो है डेप्थ में जाके समझते हैं कि क्या ये नियम है, क्या ये कानून है। देखिए, अगर मान लेते हैं पिता है और पिता की संपत्ति है और संपत्ति पैतृक है, मतलब पूर्वज की संपत्ति है, पिता के की भी संपत्ति है या पिता के नाम पे है, और पिता के नाम की संपत्ति है और एक बेटा है और एक बेटी है, ठीक है। तो इस बेटे को और बेटी को पिता के मृत्यु के बाद इस बेटे को और इस बेटी को जो प्रॉपर्टी है उसमें समान अधिकार है, समान अधिकार है, ये कानून कहता है। ये हमारा कानून कहता है कि इसमें बेटे और बेटी का जो है वो अधिकार समान है। अब है कि ये संपत्ति, जैसे हम बात कर रहे हैं पैतृक की, तो अगर ये ऐसा भी संपत्ति हो सकता है अगर पिता के द्वारा खरीदी गई संपत्ति हो, पिता ने उस संपत्ति को खरीदी और पिता की मृत्यु हो जाती है, तो उसमें भी बेटे और बेटे जो बेटी है, है ना, बेटी का भी और बेटा का भी, दोनों का समान अधिकार है, समान प्रॉपर्टी में अधिकार दिया जाएगा। जितना बेटे का होगा उतना ही बेटी का होगा। क्या ये कानून सही है? तो हो सकता है हर की अपनी अलग-अलग राय हो, लेकिन ये एक कानून है और इसको, इसका पालन करना सबों का कर्तव्य है। महिलाओं को अपने पिता दादा की प्रॉपर्टी में भाई के बराबर हिस्सा मिलेगा और यह कानून 2005 में बनाया गया था। तो अब सवाल यही उठता है कि यहाँ पे ये जो कानून आया वो आया 2005 में, तो क्या 2005 के पहले वाले जो बेटियां हैं उनको इनका लाभ नहीं मिलेगा? तो ऐसा नहीं है, उनको भी इसका, इसका जो है लाभ मिलेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि किन्हीं के पिता की मृत्यु अगर मान लेते हैं 2005 से पहले हो जाती है तो क्या उन बेटियों को इसका लाभ नहीं मिलेगा? तो बिल्कुल ऐसा नहीं है, उनको भी लाभ मिलेगा। तो ये अगर आपके पास पैतृक संपत्ति है, आप बेटियों के साथ आप भेदभाव नहीं कर सकते हैं, उनको भी उतना ही हक मिलेगा जितना बेटों का हक है। हमारा जो कानून है ये कहता है कि ये हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम 2005 जो है वह बेटियों को पैतृक संपत्ति में भाई के बराबर अधिकार है।
अब आप अगर आपके दो बेटे हैं और एक बेटी है, मान लेते हैं पिता की संपत्ति है, माता की संपत्ति है, और उनकी अगर मान लेते हैं जो भी संपत्ति है, अगर यहाँ पे अगर फ्यूचर में माता पिता के बाद बच्चों के नाम संपत्ति अगर ट्रांसफर किया जाता है, उसका आपस में बंटवारा किया जाता है, तो उसमें बेटे को भी उतना ही हक मिलेगा जितने, जितना हक बेटियों को मिलेगा। अब ऐसा नहीं है कि बेटी जो है वो शादीशुदा हो या बेटी शादीशुदा नहीं हो, ये दोनों केस में बेटियों को हिस्सा मिलेगा, तो बेटियों का भी उतना ही हक बनता है। तो इसलिए हमारा जो हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम है, इसका कहना यही है कि बेटियों को जो पूर्वज की संपत्ति है, पिता की संपत्ति है, उसमें जितना भी हक आप भाई को दे रहे हैं उतना हक बेटी को भी देना होगा, उतना जो जित-, जितना हक भाई का होगा उतना ही उसके बहन का भी होगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए कहा कि बेटियां जीवन भर प्यार भर प्यारी बेटियां रहती है, इसलिए उन्हें भी पैतृक संपत्ति में बेटियों के बराबर हक क्यों नहीं मिलना चाहिए। बिल्कुल अच्छी बात है और ये एक बेहतर पहल है कि बेटियों के साथ भी न्याय होना चाहिए, बेटियों को भी संपत्ति में। मान लेते हैं हर आदमी आज के युग में अपने आप में स्वतंत्र है, उनको अपना जीवन जीने का अधिकार है, उन-, उनका जो पैतृक है वो भी उन्हीं के बच्चे हैं, तो उनको भी समान अधिकार मिलना चाहिए, समान जो, जो संपत्ति है उसमें उनको हिस्सा मिलना चाहिए। आज भी देखें, अगर आपका परिवार में बंटवारा होता है और अगर मान लेते हैं पिता के नाम आपका जमीन का या प्रॉपर्टी का रसीद है, अब पिता नहीं है, दो भाई हैं और एक बहन है, दो भाई हैं और एक बहन है, है ना, उस केस में अगर आप ये दो भाई सोचेंगे कि हम बंटवारा करना चाहते हैं तो बहन को, बहन को लिखित देना होगा, बहन को लिखित देना होगा कि इनको इस सम से कोई भी मतलब नहीं है। तो ये चीज जो है एक तरह से यहाँ पे वो एक, तभी इस दो भाई के नाम पे संपत्ति जो है वो ट्रांसफर हो पाता है। तो ये है हमारा का-, कानून। अगर वहां पे बहन चाहे तो वो अपना हक ले सकती है, आसानी से उनको उस संपत्ति में बराबर का हक मिलेगा। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने यह भी साफ कर दिया कि यह जो संशोधन कानून 2005 में लागू हुआ, फिर भी उन सभी बेटियों को हक मिलेगा जिनकी पिता की मृत्यु 2005 से पहले हो गई है। मतलब ऐसा नहीं कि कानून आज लागू हो गया तो आज के बाद जितनी बेटियां होंगी उन्हीं के लिए लागू हुआ है, बिल्कुल नहीं। 2005 से भी पहले की जो बेटियां हैं उनको भी हक मिलेगा, वो भी अपने पूर्वज में जो जाके हैं, जो पैतृक संपत्ति है उसमें उनका हक जो है ले आ सकती हैं।
लेकिन इसके लिए बेटियां स्वतंत्र है। बेट, बेटियां अगर चाहें तो वो उस संपत्ति को ले सकती है, कभी भी कानूनन लड़के ले सकती है। लेकिन अगर बेटियां, बेटी के द्वारा ये लिखित तौर पे दे दिया जाए कि उन्हें इस संपत्ति से कोई भी मतलब नहीं है, ठीक है, तो वो अगर वो लिखित दे देते हैं तो फिर वो मान्य होगा और उसके लिए फिर आगे चल के फिर जो है वो आसानी से फिर हक नहीं ले पाएंगी। तो इसलिए लिखित रूप अगर जब आपस में मान लेते हैं भाइयों का बंटवारा होता है, भाई अपना अलग अलग संपत्ति को कर रहे होते हैं, उस समय बेटियों के द्वारा अगर लिखित रूप से दे दिया जाएगा तो फिर यहाँ पे जो है फिर भाई के नाम से वो संपत्ति ट्रांसफर हो जाएगा, उन पे जो है उनका नाम आ जाएगा। तो फिर इस केस में दोबारा दोबारा अगर चाहें तो उतना आसान नहीं रह जाएगा। तो अगर ऐसा नहीं है तो फिर अगर वो चाहें तो वो अपना हक ले सकते हैं। देखिए, एक कहावत है और बहुत प्रचलित कहावत है कि बेटियां पराई होती है, लेकिन बेटियां पराई कहाँ होती है? बेटियां तो किसी की माँ होती है। आप देखें, आपके जो माँ है आपकी या आपकी जो पत्नी है, आपकी जो बेटी है, वो सब, या आप जिसको दादी कह रहे हैं, आप जिसको नानी कह रहे हैं, वो सब न तो किसी का किसी की बेटियां ही है। तो बेटियां पराई कहाँ होती, बेटियां तो अपनी होती है। तो इसलिए ये जो कानून था और काफी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो कानून लाया गया, काफी बेहतर कानून लाया गया कि जो बेटी है उनको भी हक उतना ही हक मिले जितना हक बेटों का होता है। तो इसलिए ये कानून, इस कानून का सम्मान करना चाहिए। और अगर मान लेते हैं एक बहुत ऐसे हैं मामले आते हैं जिसको गलत तरीके से समझा जाता है, गलत तरीके से देखा जाता है कि अब है कि मतलब जब आपस में विवाद उत्पन्न करने के लिए और हक लेने के लिए एक लंबे अरसों के बाद कोई अगर कानून में जाता है और हक लेना चाहता है तो फिर वो उतना आसान नहीं रह जाता है। अब कहने का मतलब है कि जो पैतृक में आप समझ सकते हैं कि अभी दादा के नाम पे जमीन है और दादा से फिर उसके बेटों के ट्रांसफर हुआ। अब दादा की बेटी अगर आके उस पे संपत्ति का हक मांगे और जबकि बेटों के नाम पे ये जमीन ट्रांसफर हो चुका है तो फिर उतनी आसानी से हक नहीं मिलने वाला है, है ना। फिर दादा की बेटी अब एक, एक तरह से आप समझ सकते हैं ना कि इनका, इनकी बहन अगर आप आ, जो है, इसलिए कि अब इनके नाम से ये जमीन का ट्रांसफर हो चुका है, मतलब पहले दादा के नाम से, अब उसके बाद जो है उनके बेटे के नाम से, अब उनकी बेटी जो है मतलब उनका शादी हो गया, बेटी जो है या बेटी के वंशज आके अगर फिर दादा की प्रॉपर्टी में हिस्सा मांगे एक लंबे समय के बाद, तो फिर वो उतना आसान नहीं रह जाता है। अब जिनके नाम से ये ट्रांसफर हुआ, अगर उनके एक बेटा है और बेटी है, ठीक है, अब इनके भी अगर इस बेटे के नाम से जमीन का ट्रांसफर हो जाता है तो अभी तो फिलहाल नियम जो कानून है कि ट्रांसफर होने के लिए अगर एक वंशावली में एक बेटे हैं और बेटी है तो उसमें जो भी, तो बेटी को उस पर उसका जो है सपोर्ट देना होगा, मतलब लिखित तौर पे देना होगा कि उनको इस संपत्ति से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन अगर वो नहीं देते हैं, मतलब ये या दे देते हैं और इनके नाम पे ये जमीन ट्रांसफर हो जाता है, तो फिर भी उतना फिर आसान नहीं रह जाता है कि आप उससे आसानी से ले सकते हैं। अगर बेटी के बच्चे चाहे तो क्या जमीन वह अपने माँ के पिता के संपत्ति में अपना कानूनी तरीके से हक का दावा कर सकते हैं? बिल्कुल। जैसे मान लेते हैं कोई गलत तरीके से किसी भाई के द्वारा पिता के नाम से अच्छी खासी प्रॉपर्टी है और भाई एक भाई है या दो भाई हैं, है ना, ये भाई हैं और ये बहन है। अब ये बहन के बच्चे हैं, ठीक है, बच्चे हैं, तो अगर ये आप समझ सकते हैं कि ये जो दो भाई हैं अगर ये गलत तरीके से अपने नाम करवा लिए हो जिनमें बहन को जो है जानकारी भी नहीं है, तो उस केस में ये बहन या उनके बच्चे भी कानूनी तरीके से अपने माँ के जो पिता हैं उनकी संपत्ति में वो हक अपना ले सकते अपना ले सकते हैं। तो ये है हमारा कानून। और जहां पे जो है सिर्फ वारिस में बेटियां ही हैं, वहां पूरी संपत्ति का हकदार सिर्फ बेटियां ही होगी और कोई नहीं होगा। आशा करते हैं दो, दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।